ओम स्री गनेश राइनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 मार्च शनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन- करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस् अनक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकें दोस्तो शाथिसात 39 से संबन्दित किसी सुब समाचार की आज आपको प्राप्ती होगी आध्ययत्मेक छितर से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ती का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विद्धार्ती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उससका प पर प्रतिबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रतिद्युंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिन चरिया वे आदतों का विशेश रुप से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आ होगा जिससे सभी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वैक गिरपा भी आज आपके ऊपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तों साथी साथ आप लोग वहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता व आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम है इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको कामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभावना बन रही हैं धन संचे करने का आर्थिक मामलों में भी सावदानी बरतनी की आपको आवश्च रखता है। आर्थिक मामलों में भी सावदानी बरतनी की आवश्च रखता है। आर्थिक मामलों में भी सावदानी बरतनी की आवश्च रखता है। दोस्तो दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं। पनसाती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शयोग भी प्राप्त हो सकता है। परिवार की सुक्स विदा के प्रती आज आपकी प्राथमिकता रहेगी। पती पतनी के बीच संबंद मदुर रहेंगे। परंतु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तो वैपार के विस्तार संबंधी नई संभावना पर विचार होगा। अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्स के प्रमोल्सन में लगाएं। नोकरी में अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और से कर्मियों का भी आज आपको पूरा सहयूग मिलेगा। साथि साथ कार्रे विस्तार की योजना भी कार्रे रूत में प्रणित होगी। परंतु उस योजना पर पुन्हें परिक्षन जरूर करें। साथि साथ नोकरी में हलकी फुलकी परिसानियां भी आएंगी। परंतु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांती पूर्ण धंग से ढून लेंगे। किसी बड़े अधिकारी या राजनितिक व्यक्ति के साथ आपकी मुलाकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं। परंतु के इमामलों में आपका स्वाबिमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है। इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लची रावना कर रखें। यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई बहत पपूर्ण व्यवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है। करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परंतु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी। इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एक आगरचित रहें। अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश वपाय क्या है। दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक रोटी लें। और इसके बाद आप इस एक रोटी को एक साफ बरतन में रखकर अपने सामने रख लें। और इस रोटी के सामने आप बैठकर अपनी इक्षा पूरी होने की मनोकामना करें। या दोस्तो इसके बाद आप इस एक रोटी को भगवान शनिदेव का इस मनर करते हुएं काले कुत्ते को या फिर काली गाय को खिला दे। या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव आपसे बहुत जल्द प्रसन होकर आपकी सभी मनोकामना को पूर्ण करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल लेगी हैं। दोस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रे बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे। दोस्तो भगवान शानिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।